जिन्दगी पॉजिटिव है यह वर्डिंग जो है बहुत ही खुबसूरत है और इससे एक अलग सा अनुभव होना शुरू हो जाता है लाइफ में ऐसे प्यारे बच्चे छोटे से बच्चे जो जिन्दगी को सीखना शुरू करने वाले हैं और यहां आके देखा बहुत ही खुबसूरत लग रहे थे यह नन्ने मुन्ने पोदे होदे मतलब की अभी इनकी एज जो है वह छोटी है और यह आए है हम रंजीत स्कूल में और आए देखाते हैं आपको ऐसे बच्चों को पढ़ते हुए मैं पढ़ारी है यहां पे छोटे छोटे बच्चे खुबसूरत से बच्चे जिन्दगी की नई रहा को चुनते हुए यह बच्चे और ना जाने आगे जिन्दगियों में कितने बड़े बड़े बोज उठाने वाले हैं कहते हैं बच्चपन जो होता है बहुत प्यारा होता है यह बच्चपन सकून देता है अभी इनको कुछ नहीं मालूम कि आगे जिन्दगी के कितने बोजे इनके ओपर लदने वाले हैं इनके कंदों पे आएए दिखाते हैं इनके मासूम सी, प्यारी सी, खुबसुरत सी क्या नाम है आपका? अर्पिता अर्पिता, क्या पढ़ रहे हो अर्पिता? एक अर्पिता पढ़ए पढ़ के बता, अर्पिता है? मज़ा आते हैं स्कोल आके, कैसा लग रहे है ल क्या नाम है? व Спीजैर अर्पिता smile देते हुए आपका नाम क्या है? मेरा नाम था वो रिवियान से मैं पढ़ाई करता था पढ़ाई करते थे? आपको स्कूल आना अच्छा लगता है? कैसे लग रहे हैं आज यहां पढ़ाई करते हुए? मैं पढ़ाई करते थे जब छुटियां थी घर पे रहते थे आप सारे बच्चे तो आपको सोना अच्छा लगता था यहां आप सारे बच्चे स्कूल को मिस करते थे तीचर्स की याद आती थी बताओ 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 ना याद आती थी अब ही मिलाते हैं इनकी प्यारी सी टीचर से मैं जब सी स्कूल ओपन हुआ है बच्चे आरे पढ़ाई करने के लिए कैसा फील हो रहा है कि बच्चों को अच्छा लग रहा है या बच्चों में नीन आती है जिसे वह आदते थराप हो चुकी थी बहुत अच्छा लग रहा है और एक्टिव है चुटियों की वज़े से बच्चों को थोड़ा सा बढ़ा था फरक बट अब स्कूल आने से हमें भी अच्छा लग रहा है स्कूल आने से इसा लग रहा है जिन्दकी फर्ट से शुरू हो गए खुम मस्ती करते हैं बच्चे इंजोई भी अच्छा आए चलते हैं एक और नई क्लास में छोटे छोटे गुल्दस्ते यहां पे धेरों गुल्दस्ते भरे पड़े हैं अलग लग चेहरे के दिया स्कूली के ऐसी जगे है जिसमें हर कॉमेनिटी के लोग हर कमेनिटी के दूर मन मुटाब से कोसो दूर इनको कुछ नहीं मालूम आगे जिन्दगी में क्या बनने वाले हैं बड़े होके अगर मालूम है तो सिरफ यही एक दोस्ती का विवहार जो यहां आके सिखाया जाता है बच्चों को ओपन यूर माउथ हा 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 जब से हम पैदा हुए है यह सब पोईम हमें भी सिखाय जाते थी और यह तीन साल के बच्चे अभी नाया नया स्कूल जॉइन किया है कोई सो रहा है कोई खिलखला के पढ़ रहा है कोई मुझे देख रहा है कोई टीचर की तरफ ध्यान से दे किते खुबसूरत सी स्माइल नाया की क्या कर रही है नाया कोई पढ़ा ही कर रहे हो ते देख रहे हैं प्यारे बच्चे मासूमियत से भरे हो है आए दिखाते हैं कैमरा में इन बच्चों की मसूम सी शकले जो इतनी उमर से भी बड़ी बड़ी किताब्ये सामने रखी हैं पर इस स्कूल का एक मैंने देखा है इस स्कूल में इतना बोज नहीं डाला जाता बच्चों के ओपर घर जैसा फील कराते हैं यहां पर और जब बच्चों को नीद आती है तो सुला भी देती है टीचर्स यहां के टीचर्स में बहुत प्यार ममता भरी पड़ी है अपना पन पड़ा है इसलिए तो बच्च स्कूल आना पसंद करते हैं यह बच्चा क्या कर रहा है तो बच्चे जब आते हैं फड़ने के लिए तो मा जैसी ममता भिखेने वाली टीचर्स गुरू आये बात करते इनको संभालना होता है बड़े प्यार से पढ़ लेते हैं, इनको पता है हम स्कूल आये हैं, थोड़ा हमें टेबल मैनिट्स के लिए, बड़ा कर लेते हैं, घर से भी इनको थोड़ा होता है कि आप स्कूल जा रहे हो, मदर भी इनको सिखाती है, यहां हम भी इनको सिखाते है बच ठीक है कर लेते हैं चोटे-चोटे अभी इनको जस्मेने इंटर्ड्यूस करवाया नोट बुक्स बट यह कर रहे हैं अच्छा कर रहे हैं बहुत अच्छा कर रहे हैं अपकी क्लास में बच्छों बड़े खुश है यह अपकी खुब सुर्ण स्माइल का राज है यह प्र चो के साथ आप बच्चे बंजाते हूं कि बीलकुल मैम बीलक्ग बंजाते हूं कि वेख दल्ली को इस सथा जर्ण सना न बच्छों के साथ चलोजिए मैरा सथ राईम्स बोलेंगे हम जनी-जनी sब बोलेंगे जनी जनी helps बैठी है खुबसुरत सी शक्सित, नाम है बलजिंदर कोर्ट और एक प्यारा से स्कूल की इनॉगरिशन पे इन्होंने मुझे एक बर बुलाया था तो सोचा चलिया, ये आज मिलते हैं कैसी खुबसुरत परस्टनलटी से, मैम वेलकम करते हैं C.E.N. News में आपका और जानना Sandhya ji, सबसे पहले तो आपका बहुत-बहुत स्वागत है हमारा इस विद्या के मंदिर में जिससे हम रंचीत क्लोबल स्कूल के नाम से जानते हैं आप भी पूरी सोसाइटी में और रही आपके सवाल की बात तो मैम ऐसा है कि जो मेरी बैग्राउंड है मेरे माई के वाली सा तो एक मतलब गाते है ना कि यह स्टार्टिंग से ही आपकी कुछ घ्राइड हो यह मतलब एक महाल रहता है तो यह बहुत इंपोर्टेंट एक रोल था कि मतलब मेरा एक सपना था कि जैसे ममा के साथ स्कूल जाना वहां बच्चों को देखना चोटे-चोटे प्यारे प्यार प्यारे बच्चों को देखे आपके चेरे में अलग सी मुस्कुराहत आ जाती है और एसे लग रहा था कि यह बच्चे दूसरों के बच्चे नहीं है आप यह बच्चे है तो इसके बारे में क्या कहते है जी जी माम यह तो बहुत आपने एक जरूरी बात मेरे से पूछी क् सब्सक्राद की इधार में विपार, जो में उनके लेवल पही आना पड़ेगा जो बच्छों की मासुमियत है राप उस पो समझना है तो आपको अपने मासुमित लानी ही पड़ेगी और मेरा यह आप कहась सकते हैं God gift है कि मेरे में ये मासूमियत, ये क्वालिटी वाइ बिल्कुल, आपके खुद के दो बेटे हैं, दो बच्चों के होते भी आपने हजारों बच्चों की माँ बनने का जो फैसला किया, और रंजीत ग्लोबल स्कूल जो आपने ओपन किया, आज मैं देख रही थी कि बच्चे रो रह कि हमें स्कूल नहीं जाना है, इक आपका स्कूल है, जिदर बच्चे रो रहेते कि हमें घर नहीं जाना है, ऐसा क्या जादू भी खेरा है आपने बच्चों के साथ? माम, देखे संदय जी, यहाँ जादू की बार तो नहीं है, हमारा कुरिकुलम हमने कुछ इस तरह से प्लान किया है, कि हमने जादा बर्डन नहीं डाला बच्चों पे, चाहे वो उनकी कुरिकुलर अक्टिविटीज हैं, को कुछ भी, तो हम उन्हें लिंक करते हैं नेचर क को प्यार से पढ़ाईएं, बर्डन नहीं देना है, जादा होमवक नहीं कराना है, जहाँ बच्चा बोले कि स्टॉप, अब मैं नहीं कर सकता, तो बच्चे को बढ़न मत दीजिए, जैसा है, तो वैसे वहीं पे, मैम, मैंने आपकी टीचर्स के अंदर भी वो भावना मैं हमारे हर सेटरड़े को एक छोटी सी वर्क्शॉप होती है टीचर्स के साथ, जिसमें यह नहीं कि मैं अज़ प्रिंसिपल उनको गाइड करती हूं, मैं टीचर्स को भी पूरा मोका देती हूं, कि अगर मेरे में कुछ खामिया है, तो आप मुझे सिखाईए, अगर आप मुझे लगता है, इस फिलिंग को एक्स्प्लें करने के लिए वर्ड्स तो मेरे पास नहीं है, बट एक बहुत स्पेशल सी फिलिंग होती है, जो I don't think so, मैं आपको बता सेती हूं इन वर्ड्स में ये थी मैम प्रंजीद ग्लोबल स्कूल की प्रिंसिपल और बहुत ही प्यारी सी शक्सियत, इन से मिलने का मुझा जब अबे हमें मिलता है, तो एक अलग सा अनुभव होने लगता है, बहुत कुछ हम भी इन से सीख के जाते हैं, बढ़ी पॉजिटीव विटी आती है हमारे बहुत ही प्यारी सी शक्सियत है, बहुत ही प्यारा सा ओरा है, ऐसी ही मैम आप मुस्कुरादे रहिए, और जल्दी फिर से कभी मुगा मिलेगा तो आपसे फिर से मुलकात जरूर करेंगे, तो आज हम आये हैं रंजीद ग्लोबल कॉलेज में, आते ही एंट्री करते ही एक अपसुरत सी शब्दवानी का आज हमारे कानों तक पहुंचा, वाई गुरुजी की वो वानी, वाई गुरुजी का संगीत जब कानों में पहुंचता है, ऐसा लग रहा था कि एक मंदिर में परवेश कर लिया है, और जैसे ही हम दर्वाजा खोलते हैं, तो एक प्यारी सी संसकार इनके अंदर आ गए थे, इनकी मदर ने 65 में एक ऐसे स्कूल में जॉब किया और अपना जो है पूरा इनिशेटिव जो समाज को दिया और उनके हाथों से ना जाने अंगिनत बच्चे अज क्या-क्या ऑफिसर बन चुके हैं, वहीं कान किया डॉक्टर मनमीत सिंग और उन्होंने भी अपने कॉलेज में ना जाने कितने ऐसे बच्चों को एजुकेशन दी और हर कम्यूनिटी के लोग पढ़ते हैं कॉलेज इस स्कूलों में और यहां पे आये मिलाते हैं डॉक्टर मनमीत सिंग से और जानते हैं इनके बारे में तो वेलकम करते हैं, डॉक् किसा फिल हो रहा है आपको सबसे पहले से एंटीम को मेरी तरफ से हार्दिक स्वागत अभिनंदन आप लोगों ने समय से अपना बेश कीमती समय निकाला और इस संस्था में जैसे आपने अभी कहा यह जो इंसिटूशन से यह मंदिरें मस्जिदें करद्वारें हैं आपने हमारी मर्जी से नहीं होता ना हम उस उपरवाले को दर्खास देते हैं मुझे हिंदू-मुसल्मान से किसाही लड़का लड़की चिट्ठा काला बनाओ तो यह जो बाइडिफाल्ट हम पैदा होते हैं तो सबसे पहले उस अल्ला वाह गुरू का शुकर अदा है कि उसने मु में थे तो ड्यूरिंग एक पैनफुल पार्टिशन जो हमारा इंदोस्तान और पाकिस्तान का हुआ उसमें वो शहीद हो गए और मेरी दादी जी ने वहाइसे माइगरेट करके मेरे फादर साहब के जो जो ब्रदर थे जो बीमारी की वज़ा से उनकी डेथ हुई और उस व हैं से मेरी दादी जी फादर साप और मेरे गोजी उठे और डिगैना कैम्प में आकर वहाँ पर सेटल हुए हम लोगों का जनम हुआ हम मेरे दो भाई और एक बहन हैं तो मेरी मदर जैसे आपने बात की है फादर साब ने अंबाला में भार सारी अपनी सिर्विस इस दी है तो मदर मेरे ने अजे सरकारी अध्यापका बन के हमें पाला है और जो संस्क्रिती मदर ने हमें दी है हमने कोशिच किया कि उसको करें इन बडवें मैंने बीसी किया बीसी करके फर इंजिनिंग और आफ इन वांडर डॉक्रेट इन एडूकेशन तो मैंने 1989 में अजे सब इ हमने अपसी में मदर और फादर ने डिसाइड करके हमने जो जिस जगह पर आप बैठे हमने इंसिटूशन स्टार्ट किये पहले हमने डिप्लोमा इंटीचर ट्रेनिंग जैनी को लोनी से करके कालेज अफ एजूकेशन फिर करतार पबली स्कूल कुट हुआ में अब रंजी होता है मैंने आपके कॉलेज में एक वर चीज नोटीस की है कि यहां बच्चों में आपने तरफ तो एजूकेशन में आपने बढ़ावा दिया दूसरी तरफ आपने बहुत सारी एक्टिविटिस में भी आपने उनको डाला है हर फेल्ड में आपके बच्चे जो है वो इसको पढ़ना है पढ़के उसको अंडेस्टेंडिंग करना कि जो मैंने पढ़ा और समझना है और उसके बाद इंपलिमेंट करना यह तीन पार्ट होते हैं आपने चीज पढ़ी कोई शबद पढ़ा कोई लेसन पढ़ा कोई जिन्दकी का लेसन पढ़ा उसको समझिए इसके सत्त को को लर कर्birds अक्तिविटीस भी भाफ़ ज़रूरी है मैंने सुन इह मैंमीद सिर आप अपने सबीशिव सबैसप्टर से भी आपने तिया था क्या यह सच है उसमें संदिया जी मैंने रिजाइन नहीं ते पिसमें दी ती अधु अभ baptism मेंने किया टी यह 20 साल तो कि उसके बाद मेरी पर्मोशन सुई फिर मैं इंस्पेक्टर बना तो उसके बाद मैं अपने ओफेसर का शुकर गजार हूं कि उन्हें ने जिंदकी में मुझे इस डिपार्मेंट ने मुझे बहुत डिसिप्लन दिया एक्सपोजर दिया और यहां तक मैं एडमिस्टेटिम मे आज तक बड़े लोगों की एक फितरत है कि हम कुछ न कुछ करने के लिए हम काम करते रहते हैं मैं वीडिया की पहले इस पर बात करूँ मेडिया में चार फेक्टर्स बड़े इंपॉर्ट है कि ि झाले से अपको काम करना पड़ता घ्योग एक अी उस पर आपको आप को अख लेक्ट पर फेक्ट्स पर काम करना मठता है और प्यूपल क करना टा और इवेंट्स पर श do एक जगरता पैदा होती होगी तो लगता होगा आपको कि क्यों ना वो क्वेश्चन की अंसर मुझ से बहतर कोई नहीं कर पाएगा सुसाइटी से तो यह भी रिजन हो सकता है कापका यह तो एक पॉट है यह इस एक पॉट ऑफ वन अफ रिजन लेकिन आपको क्लियर करना चाह मीडिया को बड़ा ट्रांस्पेर्न हो के चलना पड़ता है यह तक मैं नेशनल और या प्रिश्ट लेवल की यूट की बात करूं यह जो मैक्सिम मीडिया वो सिर्फ पीपल तक स्टॉप है आप देखें लोगों के पास जातें ना पो फेक्स पे काम करतें ना वो आइडिय करते हैं अगरेवेंट्स पे करते हैं तो यहां तक मेरा अपना इस्पिरिंस है हमारा दिशा टीवी हुआ इस बीडियो चीफ अप दिशा टीवी फ्रम जेहन के तो काफी इंट्रिव वहां किया और इससे भी मैंने सीखा है तो मैरा यह माना कि तिल ड़त यृ लर्णनर आप से जाना जाहेंगे कि आपने एक मध हाउस बनाया है मैं दो तीम बार जब भी आपसे मिलने आई और मैंने आपको वहां पे एक योगा करते हुँ देखा मैंडिटेशन करते हुँ देखा वो उसकी खुबसूरती का बखान आप कर सकते हैं क्या सुद्या जी हम लोगों इसंत्ने भी आट सो क्रोड़ लोग है हम लोगे अपने आप को किसी थे किसी पाट के सथ करत किया है किसी ने किसी को साथ कनेक्ट किया हम लोगों का जो एक अनेक्शन और जैसे आप बहु बैठे है में भी बैठा ऑन के हम सब का सिर्फ एक रिकि कन NO Latinos जिसें मुझे चांज तो यहां तक मेरा जनम मेरे बड़े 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 सब्सक्राइब में हुआ है एक तो रिजन है दूसरा रिजन है जो हमारा स्कूल है जो हमारा ट्रस्ट का एक लोगो है कि वह रोड की आल लेंग लिंक टू नेचर एंड एक्सिलेंस इन लाइफ जिस दिन हम कुदरत को सामने रखके यह सोचें जो भी हमारे पास आता है हिंदो मुस्लमान सिक इसाई यह उस कुदरत वाही गुरू के बच्चे है अगर उस नजर से हम देखें जो यह स्टैटिफकेशन की बात होती है या जो लोग बट गए हैं हम हिंदो मुस्लमान सिक तो इन चीजों को धर किनार करके मैंने यह कोशिश किया है कि हम जो जितना भी बच्चे यहां से पढ़ के जाएं वो नेचर को ना मूलें तो यह जो माड हूस है जो हमारा यह जिसको आप जुगी बोलते हो यह भी एक उदरत के ही एक पहचान है और साथ में यह हमारी उका करते हो नेचर आपको 10 ताइम, 100 ताइम, 1 लाग ताइम वापस कोच नहीं आँ कि कहा चाहता है नीडर और वेख़व बात करते हैं किसी से डरते नहीं उसका क्या रिसत है कई ने वे जाएजिए जी में यू जगहां तो परकार के लेड़ें एक पोलिटीकल लेड़े और एक एकेडमीक लेड़े यह तक और राक किस टैप के लिड़े में उसी पर रहा रहा हूँ मैं पोलिटीकल लेडर स्पटिपनी यह नहीं करना चाहूंगा लेकिन मैक्सिमम लो लोग जो हैं वो पॉलिटीक्स लिए करते हों का अपनी पाटी के जंडे उते हैं अपनी परसनल गेंस होते हैं जो अकैडमिक्शन लोग होते हैं उनके दिमा में एक ही बात होती है जो जही हमारी फंडेशन जनेरेशन है उसका फ्यूचर पर किया उसमें ना वो हिंदू होती उनको सामने रखके काम करते हैं, तो डिफरेंस यह है कि हम तो सिरफ जो हमारे बारत के आने वाले बच्चे हैं, जो हमारा फ्यूचर है, उनका फ्यूचर बैटर कैसी है, यह हमारे मनमीद बात है. जो हमें जो बच्चे बच्चे पढ़के बाहर निकलते हैं, तो डोक्तर मनमीद सिंह का क्या मैसेज रहता है अपने बच्चों के लिए? अशन्देजी, बहुत अच्चर कोस्चिन है, हमारे यहां कालिजऑ एजूकेशन है. I am proud के हमारा को छिलीोडा में टॉप परिंशिपल्स पैठे हुए हूए यहां सी बच्चे पढ़के, अस्टेलिया में, अमेर्का में, अबर्का में, कुछ बच्ची हैं। और काफी कि बात करें डॉक्टर मनमीज से जानना चाहेंगे कि वो सुसाइटी को एक पॉजिटिव कौन सा ऐसा मेसेज देना चाहते हैं मेरी हम भारतिये लोग जो कहा गया कि यह हमारा भारत सबसे श्रहिष्ट है एक गुर्कुल की बात की है हम सब भारतिये मिलके अपने मन में यह कहें कि मनमीज सिंग तू भारतिये है तू कंट्रीबुशन क्या कर रहा है इस सुसाइटी में तो इस दुनिया में पैदा हुआ और क्या दे के जा रहा है हम यह ना सोचें कि भारत हमें क्या दे रहा है यह दुनिया हमें क्या दे रही है हम यह सोचें कि मैं अपने बारत के लिए क्या कंट्रीबुट करों अगर 140 करोड लोग पाजिटिव हो के यह सोचें कि यह मेरा बारत है यह मेरा पूरा विश्व है इसमें मैं contribute करूँ तो मुझे लगता है जो 140 करोड पाजिटिव हो जाए तो भारत एक global leader यहां बात भी हो रही है कि one word government आगे पूरी सिर्फ एक ही government होगी तो मुझे लगता है भारत उसमें श्रेश्ट होगा और मैं जितने भी बच्चे हैं उनको एक रिक्वेस्ट करूँगा कि आप अपने आपको अपडेट करो अपनी नालिज को अपडेट करो और लाइफ को चलिबरेट करो दुनिये की कोई ताकेत आपको पिछार नहीं सकती क्या बात है इतनी अच्छी शक्षत से मिलने का मुखा मिला इनके विचार सुनने का मुखा मिला और बहुत सारे मेसेजिज इनोंने सुसाइटी को दिये मैं संध्या गुप्ता सनी के साथ लेते हैं इजाज़त फरसे मिलेंगे एक ऐसी ही शक्षत के साथ तब तक दीजिए इजाज़त जैडोगर जैडोगर सीएन न्यूज देश प्रदेश की ताज़त रिन खबों के लिए सीएन न्यूज को सबस्क्राइब करें और रहें पल पल की खबर से हर पल बाखबर